फ्रेंड्स, जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों Haryana Police Constable के फॉर्म भरे हुए काफी दिन हो चुके हैं और बच्चों का इंतजार है कि अब फिजिकल कब तक होगा और कब तक इसका रिटन एग्जाम, अ, कंडक्ट करवाया जाएगा, क्या ये भर्ती विधानसभा से पहले पूरी होगी कि नहीं होगी और कितने गुना बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पे थोड़ी सी बात हम कट ऑफ पे भी करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news update result notification को पाने के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कि भैया कितने गुना बच्चों को बुलाया जाएगा, है ना। तो Haryana Police Constable की हम बात कर रहे हैं, तो आप जानते हैं वैकेंसियां कितनी है दोस्तों। तो मेल की वैकेंसियां हैं 5000 और फीमेल की वैकेंसियां हैं 1000। तो कुल मिला के दोस्तों 6000 पदों पे वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, आपने फॉर्म भर दिया है। और जो बच्चे सीईटी क्वालिफाई हैं, सीईटी ग्रुप सी क्वालिफाई हैं, वही बच्चे इसमें अप्लाई किए थे, ये बात आप जानते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले कि भैया कितने गुना बच्चों को बुलाया जाएगा, कितने गुना, पहले तो इसकी बात कर लेते हैं। तो आप जानते हैं कि हरियाणा में फिलहाल क्या है कि जो भी भर्ती आती है वो सीधा कोर्ट में चली जाती है किसी ना किसी वजह से, ठीक है। किसी में 5 नंबर का केस है, किसी में क्वेश्चन रिपीटेशन का केस है, किसी में 4 गुना को क्यों बुला लिया, किसी में 5 गुना को क्यों बुला लिया, किसी में 4 गुना को क्यों नहीं बुलाया, कम बच्चे क्यों बुलाए गए, यानी कोई ना कोई लॉजिक लगा के हर भर्ती को कोर्ट में भेजा गया है। चाहे आप, अ, ग्रुप सी की देख लीजिए, ग्रुप डी की देख लीजिए, और अब तक एक भी भर्ती पूरी नहीं हुई है सिवाय ग्रुप डी के। एक रिजल्ट आया, सेकंड लिस्ट उसकी भी फंसी हुई है कोर्ट के चक्कर में। और ग्रुप डी में जिन बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है उनको भी डिपार्टमेंट पोस्ट नहीं मिल रहे हैं कोर्ट की वजह से, ठीक है, क्योंकि कोर्ट में 5 नंबर का जो मामला है उसकी वजह से। तो पहले तो हम बात करें अगर भैया कट ऑफ क्या बनेगी, तो कट ऑफ बना भैया ऐसी बनेगी जैसे ग्रुप डी की बनी थी अभी, तो उसमें क्या है कि ऐसे बच्चे बुलाए जाएंगे जो भैया अगर 5 नंबर हटते हैं तो भी कट ऑफ को पार करते हो, और 5 नंबर अगर जुड़ते, मान लीजिए भविष्य में कोर्ट कहते हैं कि 5 नंबर कंटिन्यू रखिए, अगली भर्तियों में रिमूव कर देना, तो फिर कट ऑफ दोनों तरीके से बनेगी। यानी ऐसे बच्चे बुलाए जाएंगे जो दोनों कट ऑफ को पार कर रहे होंगे, 5 नंबर काट के भी और 5 नंबर के साथ भी। पहली चीज। दूसरी बात यह है कि अगर मान लीजिए फिजिकल में बुला लेते हैं ये 12 गुना, 12 गुना अगर बच्चों को बुला लेंगे तो इसका मतलब 72,000 बच्चे बुला लेंगे। और एक बात आप जानते हैं कि भैया एग्जाम में कितने गुना बच्चे बैठेंगे, तो एग्जाम के लिए इन्होंने क्लियर बोला है कि एग्जाम में चाहे कितने ही बच्चे पास हो जाएं, एग्जाम में तो भैया 4 गुना ही बच्चे बैठेंगे, यानी लगभग लगभग 24,000 बच्चे ही एग्जाम में अपीयर होंगे, ये बात आप जानते हैं। तो अगर मान लीजिए 12 गुना बच्चों को ये बुला लेते हैं और 12,000 में से मान लीजिए आधे भी बच्चे पास हो जाते हैं, 36,000 अगर बच्चे पास हो गए मान लेते हैं एक सेकंड के लिए, तो फिर बैठेंगे तो एग्जाम में छत-, 24,000 ही।
तो जो बच्चे फिजिकल पास कर लिए हैं बारह हजार, उनको अगर रिटर्न एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा तो वो भी एक प्रकार से क्या होगा, अन्याय होगा, एक प्रकार से उनके साथ धोखा होगा। और वो बच्चे भी कोर्ट में पहुंच सकते हैं कि भैया हमने सीईटी ग्रुप सी क्वालिफाई किया हुआ है, मेरिट में आए हम, बारह गुना की जो मेरिट एसएससी लगाएगी उसमें हम आए, और फिर हमने फिजिकल भी पास किया, तब भी हमें रिटर्न एग्जाम में नहीं बैठने दिया। तो कहीं ना कहीं कोर्ट का लफड़ा एसएससी इस बार नहीं रखना चाहेगी। तो आप ये मान के चलिए कि शुरुआत में बारह गुना बच्चों को नहीं बुलाया जाएगा, ठीक है। शुरुआत में कितने गुना बच्चे यहां पे बुलाए जाएंगे, तो आप ये मान के चलिए कि भैया PST पीईटी के लिए मुश्किल से मुश्किल आठ गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। इसका मतलब अगर ये कहें तो छह हजार का आठ गुना भैया अड़तालीस हजार बच्चे यहां पे हो जाते हैं। और हो सकता है कि इससे भी कम बच्चे बुलाए जाएं, क्योंकि एक तो चीज ये है कि भैया टाइम अच्छा खासा दे दिया है, ठीक है। तो जो बच्चे haryana police का जिन्हें फॉर्म भरा है और जिनको लग रहा है कि मैं नाम आ जाएगा फिजिकल में, तो वो तो तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी हो सकता है कि फिजिकल में थोड़े फेल होंगे। तो कोशिश ये रहेगी कि भैया कम से कम बच्चों को बुलाया जाए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि शुरुआत में भैया ज्यादा नहीं, सिर्फ छह या सात गुना ही बच्चों को बुलाया जाएगा। तो छह गुना के अनुसार ही यहाँ पे छत्तीस हजार बच्चे हो जाते हैं और सात गुना के अनुसार दोस्तों बयालीस हजार, ठीक है। अब छत्तीस हजार में से अगर बारह हजार फेल हो गए तो चौबीस हजार इनको वो मिल जाएंगे जो सीधे रिटर्न एग्जाम में बैठेंगे, तो दूसरी कट ऑफ लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो शुरुआत में मेरा यह मानना है कि कम ही बच्चे बुलाएंगे, हो सकता है कि पांच गुना ही बच्चे बुलाएं, यह भी हो सकता है। लेकिन पांच गुना में देखेंगे तो तीस हजार बच्चे होंगे, तो तीस हजार में हो सकता है दस हजार बच्चे फेल हो जाएं। तो छह गुना बच्चे को कम से कम बुलाया जाएगा कि भैया छह हजार में से अगर दस गुना फेल भी हो गए, सॉरी दस हजार बच्चे फेल भी हो गए तब भी छब्बीस हजार बच्चे बनते हैं, तो फिर ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो शुरुआत में आप ये मान के चले कि छह गुना से ज्यादा बच्चे बुलाने की संभावना नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो जो हम आपको बता रहे थे शुरुआत में कि बारह गुना तेरह गुना बच्चे बुलाए जाएंगे, एसएससी भी कह रही कि भैया दस गुना बच्चों को तो हम बुला ही लेंगे फिजिकल के लिए, लेकिन वो कहीं ना कहीं अब होता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जिस प्रकार से भर्तियों का जो चला हुआ है कोर्ट केस का, अब आगे क्या है कि धीरे धीरे विधानसभा का विधानसभा का चुनाव नजदीक आएगा, तो सरकार ये चाहेगी कि भैया भर्तियों को एक स्मूथली कंडक्ट करवाया जाए, कोई ऐसा पॉइंट नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से ये भर्ती जाके, क्योंकि haryana police एक बड़ी भर्ती मानी जाती है हरियाणा में, पुलिस की भर्ती ग्रुप डी ग्रुप सी के जो अन्य पदों से बड़ी मानी जाती है दोस्तों, क्योंकि चुनाव का माहौल रहेगा तो पुलिस के आधार पर चुनाव में अच्छा खासा परफॉर्मेंस सरकार जो है कर सकती है। तो ये चाहे कि सरकार की किसी भी पॉइंट की वजह से सर कोर्ट में ना जा पाए भर्ती, इसे ऐसे शुरुआत में ऐसे करो कि भैया कम बच्चे बुला लो, ठीक है, तीस हजार बच्चे बुला लो, तीस हजार में से पांच छह दस हजार भी फेल हो गए मान लो, तीस हजार में से दस हजार फेल हो गए, कितने बच्चे जी? बीस हजार। तो चार हजार बच्चों के लिए और बच्चे बुला लो, फिर छह हजार बुला लो, फिर बारह हजार बुला लो, तब तक बुलाते रहो कि जब तक चौबीस हजार पूरे ना हो। अगर शुरुआत में ही पचास हजार बच्चे बुला लिए फिजिकल के लिए और इसमें मान लीजिए तीस हजार बच्चों ने फिजिकल पास कर दिया, तो जो छह हजार बच्चे जिनका रिटन एग्जाम नहीं हो पाएगा वो सीधा कोर्ट में जाएंगे। ठीक है, तो मेरा यह मानना है कि अभी छह से सात गुना बच्चे बुलाए जाएंगे, इससे ज्यादा बच्चे फिजिकल के लिए नहीं बुलाए जाएंगे। तो इसकी वजह से क्या होगा, कट ऑफ भी ज्यादा जाएगी। जो हमने कट ऑफ पहले बताई थी वो कहीं ना कहीं तीन से चार नंबर बढ़ेगी। वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे कि कट ऑफ कितनी जा सकती है अगर छह गुना बच्चे बुलाएंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा फॉर्म नहीं भरे गए हैं, लेकिन फिर भी वैकेंसियां भी कम है। छह छह हजार वैकेंसी है तो चार गुना को ही पास करना है, रिटर्न एग्जाम में चार गुना ही बैठेंगे तो दूसरी मेरिट ना बनानी पड़े, इसलिए शुरुआत में ही मेरिट को ऊपर उठा के बुलाया जाएगा बच्चों को, ताकि उतने ही बच्चे मिले जितने हमें चार गुना रिटर्न एग्जाम में बैठाने हैं। ठीक है, ये तो बात आपको समझ में आ गई। अब बात करते हैं कि भैया PST पीईटी कब तक होंगे। तो आप मान के चलिए कि भैया चार पांच जून को तो आपका इलेक्शन की वोटिंग है, मतलब काउंटिंग हो जाएगी, तो पांच जून के आसपास आपका ये लोकसभा वाला सिस्टम खत्म हो जाएगा। उसके बाद आपको सरकार को पता लग जाएगा कि हरियाणा में भैया फिलहाल क्या माहौल है सरकार का। ठीक है, दस लोकसभा की सीटों में कितनी सरकार के पक्ष में आ रही है, कितनी विपक्ष में जा रही है, तो उसके आधार पे आप देखोगे और फिर उसके आधार पे ही आपको लग रहा है कि मेरे को फिजिकल जून में होगा आपका। ठीक है, फिजिकल आपका जून के महीने में होगा। हो सकता है कि 10 या 12 जून के आसपास आपका फिजिकल शुरू करवा दिया जाए, इससे भी पहले हो सकता है। जून के आप मान के चले कि फर्स्ट वीक में लिख देता हूं, जून के फर्स्ट वीक से फिजिकल आपका शुरू हो सकता है, तो अपनी तैयारी इसी प्रकार से आपको रखनी है। ठीक है, कितने फॉर्म भरे गए हैं उसका भी हम डाटा बताएंगे और कितनी कट ऑफ जाने वाली है वो आपको अगली वीडियो में हम बताएंगे। फिलहाल आप जून के शुरुआत को आप मान के चले कि फिजिकल हो जाएगा, तो अपनी अपनी जो तैयारी है उसी प्रकार से आपको करनी है। जून के महीने में गर्मी पड़ती है, लेकिन सुबह सुबह दौड़ाते हैं, दस ग्यारह दस बजे तक तो सारा सिस्टम खत्म कर देते हैं। ठीक है, तो आप ये मान के चलिए। दूसरा ये है कि भैया छह से सात गुना ही बच्चों को बुलाया जाएगा, तो जो कट ऑफ है वो भी थोड़ी सी ज्यादा जाएगी, तो कट ऑफ हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट सेक्शन बताइए कि आपका स्कोर कितना है और आपको क्या लगता है कि आपका नाम फिजिकल में आएगा कि नहीं आएगा और क्या आपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दी है। धन्यवाद, जय हिंद।